इंडस्ट्री में जब भी कोई नया एक्टर आता है और वो यशराज के बैनर में काम कर लेता है तो वो ए लिस्टर की लिस्ट में शामिल हो जाता है। और होगा क्यों नहीं, यशराज अगर काम करता है तो सिर्फ और सिर्फ ए लिस्टर्स के साथ ही। ईयर 1993 Akshay Kumar की लाइफ का सबसे अच्छा साल था, क्योंकि इससे पहले वो बॉलीवुड में तकरीबन 11 फिल्में कर चुके थे, लेकिन अभी भी उन्होंने अपनी पहचान नहीं बनाई थी, उन्हें एक भी हिट मूवी नहीं मिली थी। इसी साल आई फिल्म मोहरा, ये फिल्म सुपर हिट रही और इसी साल Akshay Kumar ने पहली बार काम किया the Yashraj के साथ, ये दिल लगी फिल्म में। इस फिल्म में Akshay Kumar के कैरेक्टर को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। इसके बाद ईयर 1997 में Akshay Kumar को यशराज ने ऑफर की फिल्म दिल तो पागल है, और उस टाइम यशराज का एक अलग ही लेवल पर माहौल चल रहा था, क्योंकि उनकी फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे सुपर डुपर हिट थी। शाहरुख खान Yash Chopra के आंखों के तारे बन गए थे। ऐसे में यशराज में अपनी जगह बनाना as a second lead male बहुत मुश्किल था, लेकिन Akshay Kumar ने अपनी जगह बनाई। उन्होंने फिल्म दिल तो पागल है में काम किया। दिल तो पागल है सुपर हिट फिल्म थी, लेकिन इस फिल्म के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि Akshay Kumar ने अगले 10 सालों तक यशराज के साथ काम नहीं किया। तो आज कब क्यों और कैसे में हम आपको बताएंगे कि कब यशराज और Akshay Kumar में अच्छे रिलेशंस थे, क्यों इनके रिलेशंस में दरार आई और 10 साल बाद फिर से ये कैसे जुड़े। 95 में दिलवाले दुल्हनिया रिलीज हो गई थी। इसके बाद यशराज फिर से एक नई लव स्टोरी पर काम कर रहे थे। ये फिल्म थी दिल तो पागल है। इस फिल्म के लिए Yash Chopra को दो मेल लीड हीरोज की जरूरत थी। ऑब्वियसली Yash Chopra की फर्स्ट चॉइस थे शाहरुख खान और सेकंड लीड के लिए उन्होंने पहले जैकी श्रॉफ को कंसीडर किया, लेकिन बाद में Yash Chopra जी को लगा कि उनका सेकंड लीड जो है वो थोड़ा और यंग होना चाहिए, तो उन्होंने जैकी श्रॉफ को लेने का आइडिया ड्रॉप कर दिया और फाइनली इस मूवी में उन्होंने कास्ट किया Akshay Kumar को। बस फिर क्या था, Yash Chopra ने शाहरुख और अक्षय को लेकर इस फिल्म की शूटिंग चालू कर दी। फिल्म की शूटिंग कंप्लीट भी हो गई, लेकिन तब Akshay Kumar का मार्केट थोड़ा डाउन हो गया। उनकी फिल्में जैसे कि सपूत, दावा, तराजू, इंसाफ, लहू के दो रंग, ये सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट चुकी थी। Yash Chopra प्रेशर में आ गए थे। इनफैक्ट फिल्म के प्रोड्यूसर्स ने Yash Chopra पर प्रेशर भी बनाया कि वो Akshay Kumar को इस फिल्म से निकाल दे। चूंकि इस फिल्म की शूटिंग करीब करीब खत्म हो चुकी थी, इसलिए Yash Chopra ऐसा नहीं कर पाए और फाइनली उन्होंने अक्षय के साथ ही इस फिल्म को कंप्लीट किया। फिल्म रिलीज होने के बाद Akshay Kumar यश जी के पास गए अपना पेमेंट लेने के लिए, तो यश जी ने ये कहते हुए Akshay Kumar को पेमेंट देने से इनकार कर दिया कि इस दौर में जब Akshay Kumar की सारी ही फिल्में फ्लॉप हुई है, इस दौर में यशराज के साथ काम करना उनके लिए बड़ी बात होनी चाहिए और उन्हें पेमेंट नहीं मांगना चाहिए। बस यही वो दिन था जब Akshay Kumar ने डिसाइड कर लिया कि आगे से वो यशराज के साथ कभी भी काम नहीं करेंगे।
मैं ऐसे लोगों के साथ काम नहीं कर सकता।
मुझसे ये सब देखा नहीं जाता।
इनफैक्ट दिल तो पागल है के बाद शाहरुख खान और Yash Chopra में भी अनबन हुई। इस फिल्म के लिए शाहरुख खान ने 18 लाख रुपए लिए थे, लेकिन बाद में जब फिल्म सुपर हिट हो गई तो शाहरुख खान ने यश जी से प्रॉफिट में और हिस्सा मांगा तो यश जी ने उन्हें वो हिस्सा देने से मना कर दिया था। 97 से लेकर 2007 तक Akshay Kumar ने यशराज के साथ एक भी फिल्म में काम नहीं किया। फिर आया 2008 जब Akshay Kumar बहुत बड़े एक्टर बन गए थे, क्योंकि उनकी पिछली 4 movies back to back super hit थी। ये फिल्में थी नमस्ते लंदन, हे बेबी, भूल भुलैया और welcome. वहीं अगर बात करें यशराज, जो कि बॉलीवुड की सबसे बड़ी कंपनी है, इनकी 4 movies back to back flop हुई थी। ये फिल्में थी तारा रमपम, झूम बराबर झूम, आजा नचले और लागा चुनरी में दाग। यशराज जो कि ए लिस्टर्स के साथ काम करता है, इन मूवीज में सभी बड़े बड़े स्टार्स थे, लेकिन ये मूवीज हिट नहीं हुई। वहीं Akshay Kumar जो कि इतने टाइम से यशराज में काम नहीं कर रहे थे, वो अपने दम पे थे और उस टाइम नंबर 1 की पोजीशन पे थे। तो फाइनली यशराज को Akshay Kumar की जरूरत पड़ गई, या यूं कहें कि Akshay Kumar की नंबर 1 की पोजीशन की जरूरत पड़ गई और यशराज ने अक्षय को ऑफर की फिल्म टशन। अक्षय ने ये फिल्म करने के लिए जो भी अमाउंट मांगा, यशराज ने उसे हाँ कह दिया। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट नहीं हुई, लेकिन इस फिल्म के बाद ही यशराज और Akshay Kumar के रिश्ते सुधरने लगे। अक्षय और यशराज फिल्म्स की इस स्टोरी सुनकर हमें यही लगता है कि बॉलीवुड में आप अपने दम पर जगह बना सकते हैं अगर आप अपने काम को पैशनेटली करते हैं। अगर आप में टैलेंट है तो आपको किसी भी बड़े बैनर की जरूरत नहीं है नंबर 1 बनने के लिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। आपको हमारी ये कहानी कैसे लगी प्लीज कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए सब्सक्राइब कीजिए Bollywood Thikana, लाइक कीजिए हमारे फेसबुक पेज Bollywood Thikana को।